और गाइस क्या हाल है? गाइस बहुत ही लंबे इंतजार के बाद सोनी ने फाइनली अनवील कर दिया अपना PS5, जो कि गेमिंग को लेके चला जाएगा नेक्स्ट लेवल पे। तो आज इस वीडियो में हम इसी बारे में बात करेंगे PS5 के features, उसके hardware specification, CPU, GPU, RAM, processor, everything. तो आप देखना इस वीडियो को एंड तक, और हो सकता है मैं एक अनबॉक्सिंग भी लेके आ जाऊँ इसी PS5 की आने वाले समय में। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो, चाहे तोड़ दो फोड़ दो, बस उस लाल बटन को दबा दो बस।
लाइक और शेयर ठोक दीजिए महाकाल का दबा के लाइक और शेयर ठोक दीजिए।
तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो करना।
गाइस सबसे पहले बात कर लेते हैं हम वेरिएंट्स की। तो यहाँ पर आपको PS5 में दो वेरिएंट्स देखने को मिल जाएंगे, एक है इसका डिजिटल वेरिएंट, दूसरा है स्टैंडर्ड वेरिएंट। स्टैंडर्ड वेरिएंट में गाइस आपको एक 4K ultra HD Blu-ray optical disc drive देखने को मिल जाएगा। वहीं अगर बात करें डिजिटल वेरिएंट की तो वहाँ पर आपको ये ऑप्शन नहीं अवेलेबल है। तो आप मतलब स्टैंडर्ड वेरिएंट में डिस्क लगा के गेम्स को एंजॉय कर सकते हैं। और वहीं अगर बात करें डिजिटल वाले की तो वहाँ पर आपको गेम्स डाउनलोड करके फिर खेलने पड़ेंगे। इसी डिस्क ड्राइव की वजह से यहाँ पर आपको जो इसका डिजिटल वेरिएंट है ये तीन से चार हज़ार रुपये सस्ता मिलेगा। बात करें अगर हम इसके डिज़ाइन की तो काफ़ी फ्यूचरिस्टिक सा डिज़ाइन है और ये आ जाता है black and white colour combination के साथ। अगर PS4 से कंपेरिजन करें तो बिल्कुल भी रिजेम्बलेंस नहीं है। अब हम बात कर लेते हैं PS5 के हार्डवेयर की। तो हार्डवेयर में सबसे पहले हम बात करेंगे CPU के बारे में। तो यहाँ पर यूज्ड है एक AMD का 7 नैनोमीटर का Zen 2 माइक्रो आर्किटेक्चर, जिसमें है 8 CPU कोर्स और ये काम करता है वेरिएबल फ्रीक्वेंसी पे। यहाँ पर मैक्सिमम क्लॉक स्पीड आपको मिल जाती है गाइस 3.5 गीगाहर्ट्ज़ की। कंपैरिजन के लिए बता दूं गाइस, जो PS4 में जैगुआर कोर्स थे वो क्लॉक थे 1.6 गीगाहर्ट्ज़ पे, और यहाँ पर देख लो गाइस डबल से भी ज़्यादा है 3.5 गीगाहर्ट्ज़।
ओहो।
तो आप यहाँ पे एंटिसिपेट कर सकते हो कि PS5 की परफॉर्मेंस कैसी होगी। गाइस आगे बढ़ने से पहले मैं एक बात बोलना चाहूँगा, अगर आप एक प्रॉपर कंपैरिजन देखना चाहते हैं PS4 और PS5 के बारे में तो कमेंट सेक्शन में मुझे बताना, मैं एक उसका डेडिकेटेड वीडियो बनाऊंगा उस टॉपिक पे। अब अगर हम बात करें GPU की तो यहाँ पर यूज्ड है AMD का एक कस्टमाइज्ड SoC या फिर कह लो एक कस्टमाइज्ड ग्राफिक्स प्रोसेसर, जो कि बेस्ड है AMD RDNA 2 पे और यूज़ करता है 36 कंप्यूट यूनिट्स को और काम करता है ये वेरिएबल फ्रीक्वेंसी पर, जहाँ पर आपको मैक्सिमम क्लॉक स्पीड मिल जाती है 2.23 गीगाहर्ट्ज़ की। और ये GPU कैपेबल है 10.28 trillion floating point operations handle करने के वन सेकंड में। अगर हम इसे कंपेयर करते हैं PS4 से तो वहाँ पर सिर्फ 1.84 टेराफ्लॉप्स ही वो हैंडल कर पाता था। गाइस इस GPU की खास बात यह है कि ये PS5 में बैकवर्ड कंपैटिबिलिटी को ईजिली हैंडल कर पाएगा, तो आप अपने फेवरेट PS4 titles इसमें बिना किसी परेशानी के खेल पाएंगे। बहुत सारे ऐसे PS4 के गेम्स हैं जो आप PS5 में बिना किसी प्रॉब्लम के खेल पाएंगे, उसमें से एक PUBG भी होगा। गाइस एक बात और बता दूं, दोनों ही CPU और GPU में वेरिएबल फ्रीक्वेंसीज हैं। इसका मतलब ये है कि जिस हिसाब से नीड होगी उस हिसाब से फ्रीक्वेंसी कम या ज़्यादा हो सकती है, और ये पॉसिबल हो पाया है AMD के स्मार्ट शिफ्ट टेक्नोलॉजी की वजह से। RAM की अगर हम बात करें तो PS5 में आपको देखने को मिल जाएगी एक सिक्सटीन जी बी की G D D R S D RAM और बैंडविड्थ है यहाँ पे four forty eight G B P S.
STORAGE की अगर हम बात करें तो यहाँ पे डिज़ाइन किया गया एक कस्टम STORAGE सॉल्यूशन, जहाँ पे हमें बेस सिस्टम में मिल जाती है एक 825 GB की सॉलिड स्टेट ड्राइव जो कि 12 चैनल इंटरफेस से कनेक्टेड है मेन सिस्टम से। और इसी एसएसडी में अचीव हो पाया 5.5 Gbps का Transfer Rate अनकम्प्रेस्ड और 9 Gbps कंप्रेशन में। ये तो मतलब यार नेक्स्ट लेवल ही हो गया। अगर मैं कंपैरिजन के लिए बताऊं तो PS4 में ये था करीब 100 Mbps और यहाँ पर 5.5 Gbps, बहुत ही ज़्यादा नेक्स्ट लेवल बना दिया इन्होंने PS5 को। मतलब गाइस पलक झपकते ही आपके गेम्स लोड हो जाएंगे। और एक और एडवांटेज है यहाँ पे डेवलपर्स के लिए, वो और भी बड़े ओपन वर्ल्ड गेम बना सकते हैं। एक्सपेंडेबल STORAGE की बात करें तो PS5 में आपको एक NVMe Express M.2 SSD slot मिल जाता है, जहाँ पे आप SSD को लगा के अपनी STORAGE को 825 GB से बढ़ा सकते हैं। यहाँ पे आपको एक USB HDD support भी मिल जाता है जो बेसिकली PS4 games को स्टोर करने के लिए यूज़ होगा। ऑडियो features की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको 3D ऑडियो का सपोर्ट मिल जाता है टेम्पेस्ट इंजन की वजह से। PS4 से अगर हम कंपेयर करें तो PS4 में 50 ऑडियो सोर्सेज सपोर्ट होती थी और PS5 में उसका डबल 100 ऑडियो सोर्सेज सपोर्ट हो पाएंगी। कंट्रोलर की अगर हम बात करें तो आपको लगा होगा कि इसमें ड्यूअल शॉक 5 कंट्रोलर आएगा, लेकिन यहाँ पर नाम है इसका DUAL SENSE CONTROLLER, जो कि अडेप्टिव ट्रिगर्स के साथ आ जाता है, जिसका रेजिस्टेंस हम चेंज कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू प्लेयर्स नीड। ये वॉइस कॉइल एक्चुएटर्स की हेल्प से स्ट्रॉन्ग हैप्टिक फीडबैक भी देता है, जो आपको इन गेम जो हो रहा है वो आपको फील करवाता है रियल में। एग्जाम्पल के हम बता दूं, जैसे आप कोई रेसिंग गेम खेल रहे हैं तो उसमें स्टीयरिंग की वाइब्रेशन आपको कंट्रोलर में फील होगी, और कोई आरपीजी गेम है उसमें अगर आपने बो को मतलब बो में आपने स्ट्रिंग को स्ट्रेच किया है तो उसकी टेंशन जो होती है वो भी आपको कंट्रोलर में फील होगी। मतलब बहुत ही नेक्स्ट लेवल कंट्रोलर होगा ये भी। सारी स्पेसिफिकेशन हो गई। और अगर हम प्राइसिंग की बात करें तो ये आएगा 500 से 600 यूएस डॉलर्स के बीच में। सारी बातें यहाँ पे कवर हो चुकी है। मतलब कुल मिला के एक बहुत ही ज़बरदस्त गेमिंग पैकेज आपको यहाँ पे मिल जाएगा, जो आपके गेमिंग एक्सपीरियंस को बहुत ही ज़्यादा इमर्सिव और नेक्स्ट लेवल बना देगा। अब तो बस इंतजार है इस PS5 के लॉन्च का, ताकि मैं आप सभी के लिए ला पाऊँ एक बहुत ही अच्छी अनबॉक्सिंग इसी PS5 की, और अगर पॉसिबल हो पाया तो एक गिव अवे की कोशिश भी मैं करूँगा। तो बस यही थी आज की वीडियो, और आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। और फ्यूचर में ऐसी इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे। जो वो सब्सक्राइब का रेड बटन है उसको प्रेस करके ग्रे कर दो, और लाइक का जो थंब है उसको अपनी फिंगर से प्रेस करके वीडियो को लाइक भी कर दो। तो बस यही थी आज की वीडियो, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।